वाहिगुर्ची का खालसा वाहिगुर्ची की फते पंजाबी ओडियो बुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरोतियानू मेरे मिरें दर कॉर्वलों प्यार परी साच्छी काल किताब पूरी होई करामात जीवनी श्रीगुरु रामदास ची लेखक सतबीर सिंग लहोर परकाश ते बालपन चूना मंडी लहोर पामे दरिया रावी दे किनारे वस्या शहर है पर रता कू गौनल देख्यां अते बाजारां विच को मिया एह परतीत होवेगा कि एह उच्चे टलेयां ते उस्रेया शहर है कितने ही अजेह ठाहन जिना ते पौडियां चड़के जाना पेंदा है एक ऐसे ही टले ते चूना मंडी दा परसिद अस्थान है जद रुशनाई दर्वाजे तों शेरां वाला गेट वाल जाये अते मस्ती गेट तों पहले मोड वाल मुड़िये ता पहला वड़ा चौना मंडी दा ही ओना है फिर चुना मंडी दा बाजार अते महला है इस लागे ही डबी बाजार दे नाल ही लागदा चौंक कोत वाली चौंक वजीर खान ते चोटा बाजार दी ओहो दुनी चांद दी पर सिध हवेली है जित थे गुरु नानक देव जी ने आसा दी वार दियां पहलियां पंदरा पौड़ियां उचार दुनी चांद दा गुमान उतारया सी लहौर शेर बारे बचन वी कहे सान की लहौर सहर जहर कहर सवा पहर शेरी जिन्दगी विच जहर है हर चीज जहरी ली हर शे मिलावट वाली ते हर कोई क दूजे ते कहर टा के अपना निर्बा करदा है सब कुछ मिल जाएगा शेर विच पर अमरित वेला नहीं मिलेगा सवा पहर सुत्यां ही गवा देन देहन शेरी लहोर इस दा परतीक सी कूक सुत्यानू गुरु नानक देव जी ने आज गाया सी इस लागली चुना मंडी विच मानक दिया कणिया ते लाल रतना दे निके निके टुकड़ें दा वपार हुन्दा सी चुनी दा अर्थ ही मानक दी कणि जां लाल रतन दा छोटा टुकड़ा है एथे वसेबा उना लोकांदा सी जिना दा किता जां शाहुकारा सी जां वपार सोडी कुल दे बौते लोकी इसे इलाके विच रहें दे सन कई पासेयां तों कुम फिर सोडीयां ने अपना पकाव सेबा एथे बना लिया सी इसे ही चुना मंडी एक ऐसे लाल रतन दा प्रकाश होया जिसदे चान्न दिया किरना ने जगत नू रुशनाया इक गुर्दयाल सोडी ने अपना टिकाना लहौर चुना मंडी कीता उस दे कार दो लड़के होये अते दुजे दा नाम ठाकर दास रख्या गया उस दी कारवाली दा नाम बीबी करमो सी मैं काल्फ दा कहना है कि करमो ने बहुत जास खटेया इस कार के जस्वन्ती वी कहलाई बंसावली नामा किर्थ पाई केसर सिंग छिबर दे लिखे अनुसार इहे सम्मत पंदरां सो कत्ती दा वाक्या है सम्मत पंदरां से इकत्ती तब थे गए जब ठाकर दास सोडी जन्म लई इस हिसाअब नाल सन चोदां सो चोहत्तर बांदा है बाबा ठाकरदास जीदे कर सन पंदरां सो नू हरिदास जीदा जन्म होया उना दी कारवाली दा नाम बिब्बी अनूपी सी उना नू ही दया कोर करके जाने जान्दा सी बाबा हरिदास जी निरे नादे ही हरिदास नहीं सन सच मुछी प्रभू दे दास सन बड़ा निगगा सुबासी देवी देवते नहीं सन मनां दे संतोखी सुबासी किर्थ विच्छी संतुष्ट सन हर आए गए दी सेवा करके अनांद लेंदे अम्रित वेले उठ दे प्रबू पगती विच जुड जान दे उना दी एहे ही अर्दास सी के कर अजेहा बेटा पैदा होवे जो को लदाना रोशन करे गवाचिया सनमान वापस ले आए प्रबू दा प्यारा होवे इस शहर विखे थां थां बाजार बाजार गड़ी गड़ी बनक बैठे सन जो शाहू कारा कारदे सन उथे ही सोड़ी कुल विच्चों एक उच्चे मुरातबे वाले पाई हरिदास जी वसेबा कारदे सन इंज परतीत हुन्दा है कि एहे साब परबाव गुरु नानक देव जी दे लहोर चोहटा विच ओन कारंसी चुना मंडीतों दुनी चंददा चोहटा दो फरलांग भी नहीं परकाश शादीतों बारा साल पिछों दातार प्रबु ने अरदास सुनी ते 25 स्तंबर 1534 इस रभी जोडे कर गुरु रामदास जी दा प्रकाश होया ऐसा नूर होया चारे पासे की चांदनी जही हो गई बालक दा नाम जेठा रख्या गया क्योंकि बाबा हरदास जी का अरजन में ओ पहले बालक सान फिर दो साल पिछों दुजे पाई हर देयाल दा जनम होया ते फिर इक पैन जिसनू रमदासी किहा जनदासी दा जनम होया नुहार ग्यानी ग्यान सिंग ने तवारीक गुरु खालसा विच आप जी दी नुहार बारे लिखिया है कि गोरा बदन अत सुन्दर मोटे नक्ष ते चोड़े मत्यवाले सान मेकाल्फ ने सोने सुनक्खे मुस्करांदे ते कदे किसे नू रोंदे ना देखन दा जिकर खास कारकी कीता है रब्भी पट्टा ने गुरु ग्रन साहिब विच उचेचे तोरते लिखिया है कि ठाकुर हरदास जीदे पुतर नू जो सोदा मावांग मापयां बहुत लाड लडाई कवल नैन हन आत सोने हन अते जद तोतली जबान विच गल्ला कारदे हन ता बहुत ही मिठे लागदे हन मथा चोड़ा ते दांद चीटे हन कुंद दसन मत माता पिता संतोख दावी इशारा पट्टाने किता है जिस्दा पाव है कि उच्ची चंगी मत ते संतोखी वातावर्न विच पले हन सुबा करम सवच वातावर्न विच पलन कारण मत अत डूंगी सी प्रभू नाळ निक्यां हुंदेयां तो प्यार सी अडोल चित तीरजवान तरम सुरूप सान देन अते वंडन दी रुची बाल पंतों ही सी आया गया सादू सांत महात्मा जां फकीर जोवी देख दे तक दे कर ले आऊंदे जां उस दी लोड पूरी करन ले पिता नू कहिंदे पांत परकाश विच बाल उमर ब्रदन सी चाले दे शब्द लिखे हन जद बच्चिया नाल खेट दे तावी पगती पावदियां गल्ना कार दे ते प्रभू नाल चित लगाउन ली प्रेर दे पाट कल सहार ने उस समय बारे ही लिख्या है कि ओहो नाम दे रसिये गुणा दे गाहक प्रभू दे प्यारे यते हर इक नाल इक को जिहा वरताओ कर्णवाडा सुबाराख दे सन ओना हर नाम रस्क गुबंद गुण गाहक चाहक तत सम्त सरे दे शब्द वरते हन मा बाप दा चिडाई कार जाना साथ साल दी उमर विच पहला मा ते फिर पिता जी गुजर गए संसारी तोर ते इतनी वड़ी साट सी के सहारनी मुश्कल सी एक छोटा प्रा ते छोटी पैन दा पारवी सर्ते सी पर आप जी जरा न डोले शाहुकारा करन दी उमर नहीं सी इसले छाबडी लगाउन दा मन बनाया ते इक हानी ने कुंगनियां दा थाल बनावी दता उद्धम उपराला थाल लेके ओह रावी किनारे आए डिठा की कुझ पले लोक रावी विचो नहां के निकले पाई जेठा ने होका दता ही सी के उना विचो ने किहा मेंनू दो बुका दे जेठा जी ने इक बुक पार के दती उस किहा होरना नू भी देओ ता आप जी ने सगल चंगेर पल्ट दी एमे सचे सोदे नू जी में दोहरा रहे होन कुझ चर करतकार करदे रहे पर जिम्मेवारी वड़ी सी आप जी दे नान के बासर के सान ते नानी अपनी बेटी ते जुआई दा गुजरना सुन के लहौर ही आ गई सी पर जाद उसने डिठा कि इतने वड़े शरीके विचे रहना ते फिर गुजारा करना कठन है ता हो अपने पास ही बासर के ले आई एहे पंदरा सो क्यारी इस्विदी कटना है लहौर छड़न दी याद पिता माता दे गुजरन ते कारदिया ओकणा ते रोटी कमौन लई दारदार पटकंदी बात नू गुरु रामदास जी ने हम रूलते फिरते कोई बात ना पूछता करके लिए जित्ते जम्में पले अते हानिया नाल खेड वड़े होए उस गली नू छड़न वेले बालक जेठा जी नाल जो गुजरी होवेगी उसता एहसास ही किता जा सागदा है मापया दे कार बाहर हटी ते वपार नू जंदरा वजजा देख शरीका सगों खुशी मनाई होवेगी पर कईया ने बड़े दुखनाल विदा किता सी पर कौन जानदा सी कि जिसनू आज यतीम समझिया जा रहा है उसे दे सिर निरंजनी छतर चुलना है अते संसार ने सिर चुका तूडी मत्य लगा मान मिलया समझना है बासर के विखे दास साल बासर के दा पिंड शिरी अमरिसर नेडे ही है छे हर्टे तों दखन पच्छम वाली सडक ते ही आठकु मील दी वाठ है समेदे गेड नाल असल बासर के दा पिंड उजड गया लागदा है हुन वाले पिंड बासर की गिलना कोल जेडा थे है ओहो ही बासर के सी पिंड लागगे ही कताल दा होना एहे दरसारिहा है कि कदे पिंड बहुत वड़ा सी फिर कुझ दूर बीबी अमरो जीदी समाद दा बनेया होना वी एहे ही दरसांदा है कि पिंड दा खिलार वड़ा सी सन साहिब अते उस लागे ही गुरु अमरदास जी दे खूदा होना ते गर्णा साहिब जिस पिपल हेट बैठ गुरु अमरदास जी पंड वासिया नाल अमरित वेले विचारा कारदे सन दावी पास होना दास्ता है कि यह सारा इलाखा बसर चे दी जूवी च शी एहे खूते ताल गुरु अमर्दास जी ने गुरु जिम्मेवारी संबालन तों बहुत चिर पहलना लगवाए ते उसारे सा इस पेंड गुरु अमर्दास जी दा जनम मई दी पांज 1489 इस वी नू बाबा तेज पांजी दे कर मातल लखो जी दी कुखों होया सी बाबा जेठा जी दे नान के इसे पेंड सान गुरु अमर्दास जी पेंड दे वड़े होन कारण ते हर इक दा दुख सुख वंड़ोन कारण सारे ही आदर कारदे सान बाबा तेज पांजी अक्तूबर 1523 इस वी विच गुजर गए सन कारदी सारी जिम्मेवारी आप जी ते आप अई सी पिता जीदियां अस्थियां हर दुआर ले जान वेले ही बाबा शिरी चांद दे इक चेले हरी कोडों बाणी सुण के मांटे क्या सी ते सुर्त जागी सी के बाणी दे रचनहार दे दिदार करना चाहिए पर बनसावली नामे दे लेखक दे शब्दा विच ग्रहस्त दे इतने चमेले सान की करों निकलन ना होया प्रावा नालों आड़ हो गए कर संतान दी संबाल ते बौता समा लगण लगगा सान पंदरा सो चौनती इसवी नू चौती संतान बिबी पानी दा जनम होया बिबी पानी दा नाम ही लतीफ ने मोहनी ते छोटी होन कारण लाडली लिख्या है पर रजा विच राजी होन कारण पानी पर सिद्ध होया बिबी निदा नी जिसनू सलखनी कारके में काल्फ ने लिख्या है सब तो बड़ी सी सिख इतिहास विच ओहो दानी करके जानी जान्यदी है बाबा मोहनजी यदे मोहरी जी दो पुतर सन मोहनजी मन मस्त सन ते मोहरी जी हुण कर बाहर दे कारज़ां विच हत वटोन लग पैसन जद जेठा जीनु लेके ननी बासर के आई ता ओहो तकरीवन ओहो ही समा सी जद ब्रह्म चारी निगूरे का संग जनम गया तेरा आख के बाबा अमर्दास जी दे करो निकल गया सी इतनी पटकना वदी सी के रात दिन टोल दे रहें दे सन की गुरू केडा है ते उस दा साथ कितों मिले पुराणिया यादा जागिया सन ते जिस बाणी ने तरवास दती सी उस दे रचनहार वाल त्यान गया सी ऐसी ही बाणी जाद बिब्बी अमरो दे मुहों सुनी सी ता परजाई पागो नू कैके बिब्बी जीनू नाल पे जिना मनाया सी देवनेत उसे दिन बिबी अमरो खडूर साहिब गए सन सो उडिकना अवाश सी इह याद रहे कि बिबी अमरो जी गुरू अमर्दास जी दे छोटे पाई मानिक चांद दे लड़के जसू जी नाल व्याई होई सन कोई बात ना पूछता इतनी छोटी उमर विच कारदा पार चुकन लई नानी ने त्यार कारदता ओहो ही कुंगणिया दी करत अरंब कारदती आप जी तालाब किनारे छाबा लगा के बैठ जान दे ठके तुटे राही जाद दरकता दी छां हेठ अराम करके उठते ताक कुझ विक्री हो जान दी लोडवंदनू देख के दो बुका देख के उस दी त्रिप्ती विकार दे पामे कई वारी जिठा जी ने बाहर फेरी लगौन ली तरला पाया पर नानी अखिया तो ओले होना नहीं सी देख साग दी सो समा तंग दस्ती विच कटेया जान लगा पर विहार विच शुकर शुकर दी ही तो नहीं निकल दी सी बाबा अमर्दास जी दी बासर के फेरी जद गुरु अमर्दास जी काल थाए पई तां गुरु अंगर देव जी ने नवा नगर ब्यासा किनारे वसाउन दी आग्या किती नगर वसाउन तो पहला एहे होकम भी किता की बासर के हो आओ ते परवार नू वी हुन गोईंदवाल ही लाओ बसर के आओन वेले जद पिंडवासियानू पता लगगा की बाबा मर्दास जी परवार समेथ हुन गोईंदवाल जा रहे हन तां सारे विदा करन ले पिंडवाल बाहर तक आई इंज लागदा है कि गोईंदवाल दे वसंद दी महमा छेती ही चारे पासे फैल गई सी अते एहे वी परगट हो गया सी कि गुरु नानक देव जी दी गुरु गद्दी दी जिम्मेवारी वी एना देही सिर रखी जानी है ता पिंडवासी खीवे नहीं सन समाई पाई जेठा जी ने वी सांग नाल गोईंदवाल जान दा मान बनालेया उमर वी 16 साल दी हो गयी सी गुर सातगुर संग गुरु अंगद्देव जी उनत्ती मार्च 1522 जोती जोत समागे सान ते गुरु अमर दास जी ने होन पक्काव सेबा गोईंदवाल कार लिया उसारी दे का मजारी सान बाबा जेठा जी वी बहुत चर सेवा विच्च ही जुटे रही सान किर्थकार ओहो ही च्छाबडी लगा कूंगणिया वेचनवाली रखी पामे लंगर खुला वर्तिदासी पर आप जी देख रहे सान कि गुरु अमर दास जी वी आपू किर्थका वान दी हाजरी वी पार्दे हन सेवा विच वी जुटे दखाई देंदे हन ते करत्वी कार्दे हन तप उच्छ बैठे बासर के छड एथे क्यों आये हो बड़ी अधी इंगी नाल पाई जेठा जी ने केहा संसारक लोडा ते स्रीरक खाईशां ताज के एथे आया हा उस समय गुरु अमर्दास जी ने असीस वज्जों केहा सी जे संसारक इच्छावा लाल सावा ते मो परे हटा आये हो तस सची पाथ शाही वी तुहानों ही मिलेगी सच्चा तक्त ते सची पाथ शाही उसे नों मिल दी है जो किर्थ ते सेवा विच मान लगाउंदा है बीबी पान स्यानी उमर्दी हो गई है सो वार लोड़ना चाहिए महराज ने सुबावक पुछ्या की लड़का कैसा हो वे ता माता जी ने कहा कि वैसा जो सदा सेवा विच जुट्या रिंदा है उस समय गुरु पाथ शाह ने कहा कि उस वरगाता ओहो ही है तवारीख गुरु खालसा व परियातों पाई जिठा जी दा कर्म सुबा नीज नाल देख रही सन गोईंदवाल दी सेवा कार्दे देख वी उना असीस दती सी उना देख लिया सी के पाई जिठा जी दिल दे सकी ते निमर्ता वाले हन सत्ता ते बलवंड जी ने जिन सरेया तिने सवारेया वाली जो कि आपों ही गुरु अमर्दास जी ने टूंड लब करके सोना बनाया गुरु रामदास जी ने आप वी इशारे मातर राग माज विच पिछों लिखिया सत्गुर मित्र मेरा बाल सखाई सिख इतिहास ने एह वी लिख्या है कि व्यादे समय बड़े ही निमर्ता परे शब्द आखे सन ओना ही पामानू पिछों गुरु गद्दी दी जिम्मेवारी संबालन वेले गुरु रामदास जी ने उस शब्द विच जेडी मुख बात गुरु रामदास जी ने कही ओहो मेरे मीत गुर्देव कैके गुरु अमर्दास जी नू संबोधन करना सी बिबी पानी जी नाडव्या दसंबर पंद्रासो बवन्जा दे महिने ही हो गया बिबी पानी गुरु अमर्दास जी दी सब्तो छोटी बेटी सी सब्तो वड़ी बीबी दानी पाई रामा जी नाडव जो बेदी वांश विच्चों सन नाडव्याई होई सी बिबी पानी बारे साड़े तेहास विच लिख्या है कि ओह बाल उम्रे ही प्रभू पगती विच्च लाग गई सन पाऊ पगती दा रूप ही सन पानी जी पाऊ पगत को तन जन पानी इकांत पसांद सन इंज जाननों की कीरती ने ही रूप पानी दा तार्या सी माननों कीरती रूप करेओ है जां लच्च मी सन सुबा दे आत शुशील संज्मी निमरता वाले ते स्रेश्ट बुद्धी दे मालक सन सुमत गहीला बीबी पानी जी दी स्रेश्ट बुद्धी दी कुदा अरंदेनी एठी ही ठीक रहेगी जद बाबा पृति चांद ने गुर पिता अग्गे गुस्ताखी दे बोल बोले हते महादेव ने जलियां कटियां सुनाईया ता आप जी ने गुरु अर्जन नो कोल बिठाल के किहा कि गुरु पिता विच मो वरगी कोई चीज नहीं उना पुत्तर करके किसे नो दात नहीं देनी उहोता सेवक ते ही रीजन गे नहीं गुरन कै मोहो कदाई रीजय सेवक देहें बड़े आई पुत्तर इह याद रखना कि गुरु नानक देव जी ने सेवक दी सेवा ते ही खुश होके इह दात इलाही दती सी फिर गुरु अंगर देव जी ने वी उसे तरह पिता जी नू देत पए पिख सेवक नेरे तिन के सम तुम कालो काल पृथी चांद नू बहुत समझाया है पर उह बहुत ही अहंकारी हो गया है इतना मूरक हंकारी हो गया है कि एहे ही कही तुरी जान्दा है कि गुरु दी महमा उसकार के है हम ते महमा कहे गर्बंत हत मालदा रह जावेगा तुसी हुकम मन आग्या विच रह सेव कमा एहे मरातबा पौणा है एहे सब कुछ कोई बीबी पानी वर्गी ही कैसाख दी से सावन दे चूले चूलन लई जद बाकी सहेलियां बाहर जान दियां ता उहो गुर पिता कोड़ों पुछ के जान दे सन जो पिता जी उस समय उपदेश दें दे उहो सारियां सहेलियां नू जा सुना दे पिता जी आम तौरते एहे शब्द सुना दे सन एहे जगत ममता मुवा जीवन की बिदना है गुरु के पाने जो चलै ता जीवन पदवी पाहे पीबी जी सहेलिया नुई कठा करके सदा एहे कहिंदे कि असी बे समझ जीव लेलिया वाग खेड़ दे पए हां पर किसे नुँ पता नहीं के मौत उपर गाज रही है सन नु एहे ही बान आउंदा है कि उसनु सिमरिये फिर गुरु नानक साहिब दी तुक सना दे कारकार एहो पाहुचा सदडे नितपवन सदण हारा सिमरिये नानक से दे अवन फिर कैंदे हसना कुदना खेड़ना माड़ा नहीं पर एहे इतना वी नहीं होना चाहिदा की प्रबू ही विसर जाए माता जी वी इननु एह उपदेश देंदे सान की साड़ा सबदा राखा गुरु नानक है उना मौत दा डारला दता है उना जाच सिखला दती है कि इस दुनिया विच सुख ते दरगा विच मुक्ती के में लैनी है बीबी पानी जी दी पशाक बहुत सादा सी कदे गैना तक ना पैन दे कदे खाहिश भी नहीं उपजी सी में काल्फ ने एहे वारता वी लिखी है कि इक सिखने गुरु आग्या मंगी कि ओहो बीबी पानी नू रेश मी बस तरते गैने बना के देना चौंदा है बिल्कुल सादे कपडे नव वियाही नू सोब दे नहीं ता उसे समय बीबी पानी जी ने आसा दी वार्दा स्लोक पार सुनाया कूड सोएना, कूड रूपा, कूड पैननहार, कूड काया, कूड कपड, कूड रूप अपार उसे सिखनो समझाया कि तान दी ठीक वर्तों इहे है कि लंगर विच कदे तोटना आवे हर आए गए दी लोड पूरी होगे जे पाई जिठा जी संगता दी सेवा विचरुजी रेंदे सान ता बीबी पानी जी पिता जी नू परमेशर दा रूप जान अमरत वेले उठके इशनान आद दी सेवा कार दे सूरज परकाश विच लिखया है कि उह बेटी दी तरह नहीं सेख ने आई सेवा कार दे सान माननू द्रड करके सुर्तनू टिकाउं दे सान फिर कदे पर गटावा नहीं सी टंडोरा नहीं बीबी जी कैंदे वी इही ही सान आच्छो काम दिखाए ना चाहे लाब कटै पाखंड इसमा है फिर सरफ एक बीबी पानी जी ही है जो गुरू बेटी वी है गुरू पतनी वी है ते गुरू जननी वी हंकार लेस मातर नहीं जदो गुरू पिता ने कहा सी के समे पीडे आ रहे हन बड़े उपदर उठाण गे दोखी ते जुल्मादा पहाल टाण गे हत्ते आरे ता रजादी मूरत पानी ने बड़े विश्वाश नाल के हा सी होर्स अजर ना जर्या जाई बुटे शा ने तारीख इपंजाब विच बीबी पानी दी जर्न शक्ती दी एक उदारन देंदे लिख्या है कि बीबी पानी जी दे नंगे पैर दा अंगूठा उस चौंकी हेठ आ गया जिस ते बैठ गुरु अमर्दास जी इश्नान कार दे पैसन खून वै तो रेया अत दर्द उठंदे बावजूद वी परज़ानी परगटना होंदती ना सी कीती ते ना पैर खिचन दी कोशिश कीती एह सर्फ उस दी संतान ही जार सकेगी गोईंदवाल काल कमाई ते जिम्मेवारिया जो काल पाई जिठा जी ने गोईंदवाल विखे तकरीबन बाई साल काली उस दा विस्थार पामे सिख इतिहास रब्बी पटन सत्ता ते बलवंड जी अते पाई गुर्दास जी ने दता है पर इस आप बीती नू जिम्मे गुर्दास जी ने गुर्बानी विचे समोया है उसनू वाचन नाल काल दे करडे हों दी कुझ कुछ अलकता मिलेगी ही पर उहो रहस भी खुल जाएगा जिसनू पाई गुर्दास जी ने जान ना देशा सोडियो किहा है बंसावली नामे दे एहे शब्द सारी का आलदा तुराहन की साकना जाता हिर्दे रखिया सेव की पाऊ चचलाई चतराई ना खेड़न हसन दा चाऊ परीत चरनादी सेव की रखी बिना सत गुर्धोर ना देखन अखी गुरु दे राते तुर्दियां तिन वाशनावा अजहिया सन जो हर इकदा पैर रोक लें दिया हन पर गुरु रामदास जी इना विच नहीं हुल जे पहली वाशना दे वाशना है कुल वड़ी है रिष्टा आदर मागदा है अगले दा फर्ज है सेवा पाऊ करे पैजेठा जी ने इस गालदी रता पर प्रवाना किती जद लहोर तो आये कुझ रिष्टेदार अते मुखी मंगला ने मूँ चड़के गुरु रामदास जीनु केहा की तूंता साड़ी कुल नू लाज लवादती है सौरे का रटिक सिर टोकरी चुक की ता आप जीने केहा सी के एहे नहीं जान दे एहे की आख रहे हन। जो शै योग साधना नाल नहीं मिल दी एथे इको नदर नाल प्रापत हो जान दी है। गुरु मर्दाफ चेहनेवी ब्रादरीनु के हासी पलेलोको इह मिट्टी दी टोकरी नहीं साब जग छतर दीन में इनको इना सेवा राही में नुँ वसकार लिया है कर सेवा मुझको बस कीना गुरु जी ने जद उस समय रता कू जांचन लई पाई जेठा जीवाल डठा ताउना देख्या कि प्रेम दी नै नैना विच वे रही है नदी प्रेम मम मन इस बहे सारे हंकारानों छड के लोक लाज छड के सरीर ते खेचला सहार के प्रेम ते पक्ती विचलीन होके इर्खा नेडे ना ले आके मन बचन करम नाल सेवा ही सेवा की ती तवारीक गुरु खालसा विचवी इसे सिलसले विच लिखिया है कि पहला ही गुरु अमर्दास जी सच्चा सिद्की सेवक गुरु रामदास जी नू समझी बैठे सन। गुरु नामदास जी ने भी सौरे जवाई वाड़ा सबंद छड़ के मनों तनों चौवी साल सेवा की ती छे साल ता मुंडासा ही नहीं उतारया रभी पट्टा ने जरा विस्थार नाल इस सारी का अलनू लिख परगट कीता है पाटनाल जी केंदे हन की जाद गुरु अमरदास जी दा सब बिद माननेों मन तब ही पयो पर सन ता फिर राज जोग तक्त दियन गुरु रामदास एहे किसे त्रिया हट जा मरजी दे उल्ट नहीं सी कल सहार जी केंदे हन की इहे होया इस तरह की जाद पाई जेठा जी गुरु चरनी आये ता उनानू गुरु अमरदास जी ने विचार बक्षी ते लिव लगाउं दी जाच सिखलाई पगती दे प्यार विच पाया ता मन जाग पया मन जागन नाल हिर्दा रूपी कवल खिडपया जीवन विच खुश बुई आई कार गरस्ती होये पर उना गरस्त विच ही रहके अभे निरंजन करे लाहा पंजे वस हो गई सची गालता इह है कि उना मो नू माल दता करोध दे टोटे कार दते लोब नू दुरकार दता ऐसा जीवन नू बन मारया कि इह सदा पर सन चत विचरन लगे गुरु दे प्यार विच मस्त फिरन लगे मान नो प्यार परी पगती दे चश्मे ही चल पई प्रेम दी नैनू वदा उनले कीरतन कार दे शब्द दा सुआद लइंदे दे दिन दे इह प्रेम रसपा के उना सेवा नहीं छड़ी गाफल नहीं होया ते नाहीं कदे ठकके सदा वा वा ही कारते रहे उसे तरह जिवें गुरू अमर्दास जीनू कारदे होई आप जीने डिठा से कल सहार जीने बड़े टोक में संकेत वर्त के इस सारी काल नू थोड़े शब्दा मिच लिख्या कि गुरू रामदास जीने शर्दा नू मूल रख्या हिर्दा ऐसा टिकालिया कि उसते गर्मी सर्दी दा असर ना होया संतोख दी कनात तान लई के कोई बाहरला प्रबाव ही ना पवे मिठा सुबाव ऐसा बनालिया कि उसने संजोधा कम किता शब्दनू हिर्देट कौन प्रंत नाम उपजया ते गुरू दी टेक रखी तेस सारी अवस्थानू कायम रखन लई साध संगत दी मिठी मिठी खुशबो नित लेंदे रहे गुरू नानक देव जी प्रंत जिमें बाकी गुरू सहबान ने गुरू पदवी प्रापत कीती उसदा वेरवापाई गुर्दास जी ने तीजी वार्दी तेरवी पौडी विच कुझ कुदता है उना दा कहना है कि गुरू नानक देव जी ता गुरा गुर सन उना गुरू अंगदेव जी नू सहज विच टिकना सिखला के अल्ख अपेव प्रबू दी सोची देके थाप दता गुरु अंगदेव जी ने हुकम समझा के ते हुकम विच टुरना सिखला के अल्ख नू परतक कर दता ते सगों जिम्मेवारी सौंब दती गुरु अमर्दास जी ने गुरु रामदास जी नो प्रेम प्याला त्यार करंदा वाल सिखला के उसनो फिर अमरत नाल पार दता सत्गुर नानक देओ गुरा गुरु होया अंगद अल्ख अपेओ सहज समोया अमरह, अमर समेयो, अल्ख, अलोया, राम, नाम, अरेख्यो, अमरत, चोया गुरु रामदास जी दी अपनी जुबानी फास्टर ने अपने सफरा विच लिख्या है कि गुरु रामदास जी ने ते हासक कट नामा अते वडिकियां दे उपदेशां ते नेमा नू एक थामे कीता अते उना दी रचना दी व्याख्या करके नाल जोडी इस नुक्ता निगातो गुरु रामदास जी दी बानी पड़ेयां अनेका ही रहास खुल दे हान गुरु रामदास जी ने ही पूरब अभी इच ते गुरु अमरदास जी दे जान दा जिकर तुखारी रागविच कीता है तपे दे विखाद ते अकबर पास दली शिकायतां पहुचोन वाले मरवादे पुतर दा हशर सनातनिया दे वैर विरोध दा वर्नन प्रथी चांद दा चगड़ना अते अपनी हड़ बीतिनू बड़े सहज सुबा टांग विच लिखेया एहे ही जचेगा की पहला गुरु जी ने जो काल काली उस दा जेकर उना दी ही जुबानी किता जाए फिर गुरु रामदास जी नो एक इतिहासकार दे रूप विच देख्या जाए गुरु अमरदास जी नो जिवे उना डठा ते जिवे विरोधिया दे हर हले वेले ओहो शांत चित रहे उस दा वर्नन गुरु रामदास जी ने किता गुरु अमर्दास जीदे मिठे सुबा आबारे उना लिख्या है कि नमानेया गुरु मान है ओहो वे परवा ना बोलनी दे शब्द वी लिखे हन इक थावे गुरु जोगी पुर्ख मिलेया रंग मानी जीयो वी लिख्या है इक द्रिष्ट कार देख है वाड़ा गुरु जीदा कर्म है गुरु मर्दास जीदी खिच्वी शक्षियत बारे तुखारी रागदे शब्द वीच लिखे है जद तीजे पाथ्षा हर दुआर पुझे ता सारी लुकाई ही गुरु दा दर्शन करनली खिची आई सब मोही देख दर्शन गुरु फिर नगर दे मुखी सजण महाजनावी शर्न तकी ऐसा प्रभाव सी गुरु जीदा की सब दुनिया पाग सत्गुर पिच्छे पई सब संपरदावा दे मुखिया ने अपने विचार उना दे चर्ना विच बैठ शुद की ते जिना निरवेर गुरु अमर्दास जी नाल वेर कमाया ओह जग विच ओखे होया ते टाक करे ते टेक ना सके क्योंकि सत्गुर ता सबनादा पला मनाईदा है उस दा कदे बुरा हो ही नहीं सक्दा निरवेरा नाल जी वेर चलाईदे तिन विच्चो तिस्टे आना कोई सत्गुर सबनादा पला मनाईदा तिस्दा बुरा क्यों होई दातु जी जादस दासन सिख के आये ता उना अपनी गदी चलोनी चाही ता गुरु रामदास जी ने लिखिया कि ऐसे लोग पल जान्दे हन कि जिसनू अप पूझ योंदे जी गुरु अंगदेव जी थाप गए हन टिक गए हन उसे दी वड़े आई वड़ी हुंदी है उसनू जगत नमस्कारा करदा है ते सारे ब्रहमंड वासी सर्च काउंदे हन जी होंदे गुरु बह टिकिया तिस जन की वड़े आई वड़ी होई तिसको जगत निवया सब पैरी पया जस वर्तिया लोई तिसको खंड ब्रहमंड नमस्कार करहे जिसके मस्तक हत तरेया गुर पूरे सो पूरा होई गुर की वड़े आई नित चड़े सवाई अपड को ना सकोई जन नान कहर करते आप बहट किया आप पैपैज रखे प्रवसोई फिर जिकर कीता की गुर पुत गुरु अंगद वेले ही उखडे उखडे विछडे विछडे ते दूर दूर रहें दे सन हुनता हो और दूर हो गए उना निंद का नाल कुझ जरूर रड़े पर साब पंबल पूसियां विच पाए रहे उना दी हालत एह बनी के उहो कुझ कही जान कोई सुनदा तक नहीं सी जेडी थोड़ी बहुत पत रह गई सी उहो वी गवा बैठे जाद टोला बना के विचरन लगे उना दी हालत कोडियां वाडी होई गुरू रामदास जी निज्जी तर जर्बे वज्जों लिख देहन की गुरू अमरदास जी दे मिलन नाल शांती आई हर पगती पाई सेव कमाई नाम नाल लिव लगी विचार उप जी ग्ञान मिलिया वैरी मित्तर इको जिहा जानन दी द्रिष्टी मिली ऐसा ही मित्तर पगत ग्ञानी हमारा गुरू अमरदास जी बस गुरु अमर्दास जी ऐसा अनन्द रूप हन जिना दे शब्दा राही वाही गुरु गाजदा है अनन्द मूल राम सब देखिया गुर सब दी गोबिंद गजिया हुण अपनत जर्बा जा हडबीती दासते केंदे हन की पंडत लोक वेदा शाश्त्रा ते सिम्रतिया नूँ बाचन ते फिर विख्यान करके मान प्रापत करन दी कोशिश कार दे हन जोगी अपने मुखी गोरखदा ना पुकार पुकार राहत हासल करन ली दोड़े फिर दे हन सन्यासी स्रीर साधना नूँ ही जीवन मंतव जान जुटे रहें दे हन ते उसे नूँ मंजल समझ बैठ दे हन खत्री यह समझ दे हन की कोई सुरमताई दी वारदात करके मरातबा पाले आ जाए सुदर ते वैश दुजियां दी सेवा करके कुझ अर्थक मौन नूँ ही लाहवंद जान दे हन ते इसे विच जीवन कलियां जान दे हन पर मैं किसे विद्या चुतराई जान सेवा दा सहरा नहीं लेया केवल नाम विच चित लगाया सहरा केवल प्रबूदा देखिया उस दे नाम दी टेक रख के बाकी सब आसरे छड़ दते एहे सी मेरी कार मैं मूरक हर हर जप पड़ेया मैं मूरक हर आस तुमारी मैं अंदले हर टेक टिकाई वड़हां सराग विच फर्मान दे हन की मैं उपर नजर करी पिर साचे मैं छोड़ड़ेया मेरा तेरा आप जी साड़े पले ले साड़ा सुखाडा करन ली फर्मान दे हन की जद अपना ख्याल छड़ेया बक्षश होई ते एहे बोहल कार आया जो सब को बीजे अपने पले को ऐसे लोकां दी आत्मक पूंजी लुटी जांदी है पर जिसने निमर्तते प्यार नल बीजी उना दी उपज बौती भी हुंदी है ते कार भी पुझ दी है किरसानी जम्मी पाओ कर हर बोहल बक्ष जमाया उस प्रबू ने ही सिफ्त सलादा खजाना बक्षया ते उसे नू वर्त के ही कबूल होया ते पगती थाए पई एहे किसे अपने कर्म करके नहीं होया एहे रहमत दी कहानी है फिर दोहरा के केंदे हन की जदगरू मरदास जिदे चरनी लगा ता उना विश्वाश करवादता कि जिस दा हरी नल प्यार है उहो ही सबना दा प्यार ले सकदा है उसे दी सेवा सफल है जो चित लगा के करदा है जो हर का प्यारा सो सबना का प्यारा होर केती चक चक आवे जावे गुरू ने है समझा आदता कि इह मनुखा सरीर चोली ने आई है जादता का पगती रूप कसीदा कड़िया ना जाए इह दिखोन जोग नहीं किसे कामदा नहीं सो पगती किती इस पगती सदका अंदर राब दे नेहों वाली रेशम दी तांद बननी शुरू होई अतिब बेक बुद्धी मिली खिमा दे कार रहन लगा इस नेहों ब बेक सदका त्रिशना दी अग बुझ गई तल्खी हटी चित शांत होया मान संसारी मोतों हट रब सेती नहीं लगा मैंनू इह कैन विच रतावी चजिक नहीं के संसारी विद्धिया नौ व्याकरना छेश आश्ट्रा चार वेदा ते दुनियावी समझा नाल उह कदे नहीं पज़दा पर सनता केवल हिर्दे विच नाम टे कौन नाल मिली एह मत मेरे गुरू प्रभू ने मिनू दती के सदा सतनामदा जाप करो मन केवल जाप करन नाल ही उजल हुंदा है जित्थे सतनामदा सिम्रन है उत्थे कोई अठक रुकावट नहीं रेंदी पवजल तरेया जा सक्दा है जे पास जाप दा तुलहा है असा राग देक छांद विच अपनी सारी कालते सफल कमाईदा जिकर कारदे होए रहस्मई टांग नाल गुरु रामदास जी फिरमोंदेहन की गुरु अमरदास जी ने सिर्थे हाथ रख्या प्रीत उपजी मस्तक मनी प्रीत बहु परगटी हर नाम में हर सोहाया फिर सेवा विच लगगे सेवा विच बहुत ही अनान्द आया गुरु ने गड़े नाल लगाया इस सेवा दा सद का समद्रिष्टी मिली जात तरम पात ते नसल दे विखे में मिट गए साब विच उसे दा चलकारा वज्जा सेवा दे नाल सत संगत विच बैठें कीतन करंत कीतन सुनन्दा चाज आ जा गया साद संगत कदे ना खुझाई रस पैदा हो गया साध संगत जा जा एह सोजी होई के शब्द द्वारा सैजे ही पार हो जाईदा है बस मिले सने करके कीती सेवा प्राप्त सम्द रिष्टी साध संगत दे नेम अते शब्द द्वारा उस दी दया नाल काल थाए पई मन चाओ ना हुटे साधे तिहास ने भी लिख्या है कि सेवा करके चार अता पार भी नहीं सी कटिया कई कई दिन सेवा कार्दिया इतने रुज जान्दे सान की गुरु अमर्दास जी दी हाजरी पर नी भी मुश्कल हो जान्दी सी साखी वी आउंदी है कि एक दिन गुरु मर्दास जी ने अपने निजी सेवक पाई बल्लू जी नुँ पुछया कितने ही दिन हो गए हान जेठा जी नजरी नहीं पाई किदरे दूर दुराडेता नहीं चले गए पाई जी ने कहा सचे पाच्षा जेठा जी किदरे नहीं गए गल असल हो रहे सवेरे तों गई रात तक सेवा विच जुटे रहीं दे हन पहला लंगर त्यार कार दे हन संगता नू पंगत विच आदर नाल बिठा आचकान दे हन ठंडा जल आपू पार किल्यां दे हन हर इकदी लोड पूरी कर दे हन शब्द सनों दे हन हर आए यात्र लेई विचोने दा इंतजाम कर दे हन ते जद सिख संगता आराम कार्या हुंदिया हनता पक्खा चाल दे हन ते बहुते ठक्या होयां दी मुठी चापी वी कार्दे हन जी रात वेले वी कोई पानी मंगे जां कोई इच्छा करे पूरी कार्दे हन इस कारण आप जी पास ओना नहीं होया यहीं सुनके गुरु मर्दास जी बहुत ही परसान होये ते शाबाश आखी ते किहा कि जिसने संगता दी मेरा रूप जान सेवा कीती है नौ निदा आते अठारा सिदा उसे नू ही मल दिया हन इस तो वड़ी खुश किस्मती वी नहीं पाई जेठा जी दी बे परवाही दा जिकर वी साड़े साखी कारा कीता है किसे संसारी चीज ना लगाऊ ही नहीं सी इक कवारी किसे ने गुरु अमर्दास जीनू सुचे मोतियां दी माला पेट कीती आप जीने ओह माला पाई जेठा जीनू देदती अगों ओह ही माला पाई जेठा जीने के मलांग नू जो बावली दे रा बैठा गुरु जी सबन्दी बोल को बोल बोल दा रहीं दा सी उसनू इस ख्याल ना देदती के ओहो चुप कर जाएगा कुछ दिन मलांग चुप कर गया सगों सफता गौन लग पया महराज ने पुछिया कि किसे कुछ इसनू दता ता नहीं उस समय पाई जेठा जी ने कहा कि ओहो सुचे मोतियां दी माला इसनू देदती है महराज जेठा जी दी बेपरवाही ते परसान हुए पर नाल ही कैन लगे कि मलांग ने इह तंदा ही बना लेना है इसे तरह ही होया कुछ दिना बाद ओहो होर पहला तोवी उच्चा को बोल बोलन लग पया पाई जेठा जी ने नजर नीवी करके गुरू महराज वाल देखिया ता महराज कैन लगे जेठा जी कोई गाल नहीं एह मलांग इतना बेवकूफ नहीं इसनों एह सोजी है कि जे पहला उच्चा बोलन मन्दा कैन ना सुच्चे मोतियां दी माडा मिल साकदी है ता ओहो एह तंदा क्यों छड़ेगा एह कदे ना पुलना निंदक दा दारू ना ही सलोकां ते पौडियां विच तिन इतिहासक कटनामा पाई जेठा जी सामने गोइंदवाल विखे मुडले सालां विच जो कटनामा वापरियां उना दा इतना डूंगा प्रभावसी के आप जीने गोडी राग दी वार 11, 12, 13, 14, 15 ते तीमी पौडी ते सलोकां विच स्पष्ट वर्नन कीता इस विच एक गोइंदा मुर्वा खत्री दे पुत्तरवल्लों लहोर ते दली अर्जी पौण दा जेकर ते उस दा हशर है दुझे विच तपादा विवाद तीजे विच जिना गुरू पीडी नू इकको जेहां ना जानेया उना दी दशा अते चोथे विच निंदकां दी मांद दशा दर्साई तपे दा पाज उगाडन दी वारता गोइंदवाल विखे हरी राम ना दा एक तपारेंदा सी इस दा सबंद उसे जोगी नाल सी जिस दे चुके चुका एक डूर दे वसनीका ने गुरू अंगद देव जीनू पिंड छड़न लिके हा सी ते माडा हशर होया सी हरी राम गोइंदे दा प्रोहितवी सी गुरू अमर्दास जी दी महिमा जद जाग विच बहुत होई ता एहे तपा खुब तपया ते बेहाल फिरे आया संगता नू आखे की इस गुरू नेता तरमदा मूल ही पुट दता है पंगत विच बिठला चारे आश्रमा नू परशाद छकांदा है नमा पांथ चला दता है तपा कोई उपदर उठा रहा सी पर गुरू जी बेपरवाही ही दास रहे सान बावली साहिब त्यार होन समे गुरू जी ने सब पिंडवासियां ते दूर दुरेड़े दे महातमावा नू वी सद्धा पे जया क्योह लंगर आपाउन निर्वैर गुरू ने इस हरी राम त पे नू वी बड़े आदर ना सद्धा दत्ता एहे दो वारी सद्धा पुजन ते वी ना आया सगों कईया नू वर्जदा रहा उस दे अंदर दी दशा गुरू जी जान दे सान पाज उगेडन लई एहे अलान वी कारदत्ता कि जो वी अज पंगत विच बैठ लंगर उसनु एक रुपे आवी नाड मिलेगा बहत लोकी अखोती तर्मनू विच्चे छड लंगर विच आ बेठे उस समय वी तपा ना आया महराज ने एहे रकमवदा आके पांज रुपे तक कारदती बाकी रहिंदे वी आगए पर तपा अजे वी ना आया गुरुजी ने होर रकमवदा आके एक मोहर कारदती तां हुण तपे दे अंदर ले लाल्च ने जोर पकड़ लिया महिमा प्रकाश दे शब्दा विच उस दी बुद्ध ते सारा वर्न तरम लोब दी लहर विच वैगया आप तां आया ना पर अपने लड़के नू पिशली दिवार तों टपा के लंगर अंदर बिठला जता लड़का चाल मारन कारण टांग ही तुड़ा बेठा जद लोका डठा की हरी राम तपेदा पुत्तर लंगर विच लालच बदा छुपके बेठा है तां फिटकारा पाईया गुरु अमरदास जी ने तपेदे एक होर को कर्म वालवी इशारा कीता है जो उसने मरवाहे दे पुत्तर ना रालके कीता गुरु रामदास जी लिखदे हन की पहलो आदर नाल सद्या ना आया पिछो लोब लहर विच गर्क होके पुत्तर नुपे जिया जद पुत्तर पशाने आ गया तां साब निक्के वड़े लोकां विच बदनामी होई लोकां एहे वी केहा की एहे कोई तपाता नहीं लोब लहर दे रोगनाल गलिया होया रोगी है इसने तपदा तां दंब ही खला रहा होया है बगले वांगू माया रूपी मशलियां पकड़नदा लोकी एह वी कैन लगे कि एह तपा कादा है जो पले पुर्शा दीता निंदा कारदा है ते दुनिया दे चुठे लोका दी मेमा कारदा है अंदर बै के जो आप उस कमाया ओहो वी परगट हो गया ना उस दा एह जहान रहा ते ना ही अगला खोजियां दा खोरू ते मरवाहे दे पुतर दा हशर तपे दा पाज उगड़न नाल पिंड वासी ता चुप कार गए पर खोजियां ने अत चुक लई एहे खोजिय सरवरिये हुन दे सान ते चुके चुकाए गुरु जी दियां संगतानू तांग करन लगे रा जान दे पाणी पार दे लोकानू तांग कर दे जद गुरु जी नू लोकी कुझ उप्राला करन ली केंदे ता आप जी केंदे बदले नहीं लेने, तीरज नालों कोई वड़ा ताप नहीं, संतोख नालों कोई वड़ा सुख नहीं, लालच नालों वड़ी कोई बुराई नहीं, दया नालों कोई वड़ी नेकी नहीं, खिमा नालों कोई वड़ा शश्तर नहीं, जो कुझ कोई बीज रहा है अवश मिल गई फॉज्जा ने साब नुए कठ्या कारके हाथ पैरवार दते मरवाहे देक पुत्तर नूँ फाहे वी लगाया ते बाकिया नूँ बन के लागए महराज ने आख्या है कि दुज्जे दावी माडा हश्र होना सी पर ओहो चर्नी आंट टठा ते गुरु जी ने मेहर कर महिमा प्रकाश ने पूरा विस्थार देके लिख्या है कि मुर्वाहे दी मा गुरु दे चर्ना विच गई ते ओहो मर्नों बाच गया जनवरी चौदा पंदरा सो तर्वंजानू कुर्कशेतर पुर्व अभीच इतिहास दी संबाल दी सुन्दर उदारन गुरु रामदास जी दा तुखारी राग विच नावन पुर्व अभीच गुर सत्गुर दर्स पया वाला शब्द है एहे पुर्व अभीच जनवरी चौदां पंदरा सो तर्वंजानू लगा सी उस समे राज इबराहिम सूरी दा सी यातरू कार लगा होया सी अकबर ता किदरे चौवी जनवरी पंदरा सो चपंजानू तक तते बैठा सी गुरु अमर्दास जी हुन सिर्फ इसले कुरुक शेतर अभी इच मेले ते गए ता कि लोकनों समझाय जा सके कि मनुखा दा साप तो वड़ा वैरी ता आपना विगड़या होया मान है एहे मान जित्या जा साकदा है जे गुरु दी शर्ण तक की जाए इस सफर विच गुरु रामदास जी अते बीबी पानी जी नाल ही सन अनेका संगता वी नाल हो तुरिया पहला पड़ा सुल्तानपुर की ता अते उत्थों पिंड डला गए डला नू गुरु अमर्दास जी ने रतना दी खान के हासी उत्थों दे 72 उग्गे सिख होय सन डला तो नूर महल ते सतलुज पार कर मालवा विचर दे पहेवे पुझे राविच पगती द्रड करनली सबना नू कह रहे सन जद किसे इतराज कीता कि तुसी अधकारी अनधकारी उच नीच ब्राह्मन शुदर नू दात वान रहे होता केहा कि गुरु नानक दपदेश चौवरना को सांजा है वितकरा ही दुखां ते तकलीफां दी जाड है पहेवे तों था नेसर टिकाना किता जोवी दर्शन कारदा बक्षिशां पौँदा दुख काटदा ते पगती सिंच दा गुरु रामदास जी केंदेहन की रा विच हर खिन निमक पल-पल कदम-कदम रोज परमातमा दी पगती दा अफसर बनेया रहेंदा सी सारे पैंडे परमातमा दी पगती दा उद्दम बनेया रहा एह सदा याद रखना की साथ गुरु ने ती था ते जान दो पराला साब लोग उद्रण अर्था कीता गुरु रामदास जी लिखते हैं की जद कुरुक्षेतर आउन दी खबर पुजी ता दर्शना नू लोकाई नसी आई प्रापत कीती उच्चिय वस्था वाले मनुख रिशी आई कठे होए लोकां दे पाप हरे गए जीवन मार्ग उना नू मिलिया निरे दर्शन कर्ण वाले ही नहीं सन गोश्टा ते विचारा वी कर्ण वाले सन विचारा कर्ण आयां विच जोगी, नागे, जैनी, सन्यासी अते छे पे खांदे सादू वी सन कहीं पर कारदियां विचारा होईयां, उना अपने शंके निवर्त कीते गुरू जी दे उत्थे ओन नाल दिन पवित्तर हो गया विचारा दा तू रासी के गुरू ही पापनाशक है अते ओहो ही का मादिक वैरियां तो बचा साकदा है जो तब्दिली गुरू अमर्दास जी विच गुरू अंग देव जीनु मिलन उपरंत आई सी उसदा विस्थार दस्या उना दर्साया की गुरू मिलन नाल पुराणी तारा ही बदल गई वैशनव रुची मुक गई अर्चा पूजा हट गई बाहरलियां विदियां दी अराधना मिट गई सेवा कार्दियां निर्गुन पार ब्रह्म दी उपाशना जाग उठी त्यान सहजे ही निरंकार विच हिर्दे नाम आ गया सब पासे खेडा ही खेडा दसन लग प्या उत्थेक पंडत मोहनलाल ने एह चर्चावी आन छेडी के तुसीं देव बानी संस्कृत क्यों छड़ी है गुरू जीदा ठोकमा उत्तरसी के संस्कृत खूदे पानी वांग है जो केवल अपनी पैली जो सारे जीवानों इकको जेहा जाल देनदा है जद किसे केहा कि तीर था ते जानदा कोई लावता हुंदा है ता आप जीने केहा बिल्कुल नहीं तीरत ता आप लोच दे रहें देहन की कोई महात्मा उना दी मैल गवाई जोती सार्दे अस्थान ते पुझ के आप जीने दान दी तारा दा रुखवी बदलिया लोडवन्दा दी लोडपूरी करनी ही सापतों वड़ा दान किहा ब्रह्मन प्रोहित डंकोत पांडे दविज देख देही रहे आप जीदा इहे वी फिर्मान होया कि लोडवन्द अर्थी नू इकठे कार तन देहे तिस्पाई जिस् देन कुरक्षेतर रहे गुरु रामदास जी दे वरते गोस्ट टोवा दे शब्द वी त्यान देन जोगी हन उनदा पावसी के सब गुरु चर्नी आए लोग अपनिया बणिया विचारा गुरु दे चर्ना तेही पेट कार गए नमे ख्याला नाल पर पूर हो परते नमी ज जीवन रों उना विच्च दोडी नमा उच्छा मिलिया नरोय विचार उना अपनाए बंदन टूटे पर सन चित होई गुरु रामदास जी दे शब्दा विच जोगी द गंबर सन्यासी खट दर्शन कर गए गोस्ट टोवा कुरक्षेतर तो पेपली कर नाल पाणी पत ते शामली दे रा जमना पार किता जमना बेडिया दा पुल सी अते मसूलिये मसूल उग्राउन लई बैठे होई सन्गुरु जी दा इतना परताप सी के पहला मसूलिये आपूं पेटा लेके आए सारी संगत बगैर मसूल दत्ते पार हो गई सारी संगत नू एह अनुबव हो गया कि जो वी गुरु दे मारग निर्पै हो चलेगा उनानू एह जागाती की जम जागाती वी कुझ नहीं आख सकनगे इक विश्वाश दीरों सिखा विच दोड़ गई जे कोई गुर मारग चाले जम जागाती तिसे न काले संगता एक अजीब मस्ती विच जारिया सन हर दुआर लागे जमाल पुर विखे मसूलिया कई जतन कीते कार उगरौन दे पर सब नी सफ़त आखर उना इह मता पकाया कि जो गुरौ गुरौ जापदे जान उना कोड़ों कार ना लिया जावे सारी लोकाई ही गुरौ गुरौ करके लंग गई अद्धी काउड़ी वी मसूल प्रापत ना होया मसूलिये अपनियां संदूकडियां उठा के चले गए तरम दा जैकार होया लोका नू पहली वारी तरम दी आजादी दा एहसास होया सदियां तो दबाए जारहे लोका ने आजादी दा सुआद चक्या इसलेए गुरु रामदास जी ने गुरु अमरदास जीदा इस तरह निर्पै हो हर द्वार पुजन नू कौतक नाल तुलना दती है इहे कौतक ही सी के हकूमत एक पासे उस दा जबर एक पासे हाकम उगराही कर्ण वाले खड़े होन ते गुरु अमर्दास जी बगेर यात्रू टैक्स दते लंग जान किसे दी जुर्रत वीना होवे कार उगरौन दी गुरु अमर्दास जी दा नगर हर द्वार ओना सुन के नगर दे मुखी दर्शना नू आई उपदेश सुनेया हिर्दे ग्रहन कीता उहो समझ गए कि गुर सत्गुर गुरु गोबिंदनू हिर्दे विच वसोना ही असल सिम्रती दा पाठ ग्यान शाश्तर है उनन विकीन आया की सुकदेव ने प्रहलाद ने ते इत्थों ताके की शिरी रामचंदर जी ने गोविंद ही सम्रिया सी गोविंद गोविंद जपन सदका सरीर नगर सरीर किले विच पांच चोर डाकुआ दा नाम निशान मिट गया उना सब नगर निवासियां ने गुरु नानक दी जोत दे उपदेश राही पर मातमा दी पगती करन दी दात हासल कार लई जित्थे निरोल फोकी पूजा जां फोकट करम हुंदे सन उत्थे हुन कीर्तन होन लगे एह कीर्तन ही सब लई पुरान पाठ पूजा दान ते पुन हो गया कैसा इनकलाब सी जो गुरु अमर्दास ची दी किर्पा नाल हर दुआर विच आया कीर्तन पुरान नित पुन हो वै गुर बचन नानक हर पगत लई साब तीर्था ते जाके तरम दा राद रडाके पगती दा बीज अनेका ही मना विच बीज के अगियान अंदेरा काट के गुरु अमर्दास ची आये गोईंदवाल साब जग पया निहाल कैसा खूबसूरत इतिहास गुरु रामदास ची ने साम सानुदता बे मुखादा मू काड़ा गोईंदवाल वास गया बावली साहिब उसर गई ता मरवा दे उस पुत्तर जिसनों गुरु अमर्दास ची ने फाहिल लगन तो बचाया सी लाहौर अरजी पाई के उस ते पिता दी जमीन ते गुरु अमर्दास ची ने कबजा जमाल लेया है इनसाफ मिले लाहौर दा नवाब खवाजा आपू गोईंदवाल आया इस अखी डिठा की गोईंदवाल बनावटनों कोई था नहीं दिखावे दा रता पार जीवन नहीं गुरु रबदा रूप हन दिन रात अबादत हुंदी रहीं दी है गुरु जी ने किसे दी जमीन कीन अपनी है उना ता आप विच पैके इस शिकायत करनवाले मर्वा दे पुतर नों बचाया सी उस दा दावा खार्ज कीता मर्वाहे दे पुतर ने हुण अपना मुँ आगरेवल कीता मर्वा अपने नालिक होर साथी ले शाही दरबार फ्रयादी होया रा विच गुरु जी विरुद चूठा परचार करन दी कोशिश करे पर लोकी काननाता रन शाही दरबार दा दस्तूर बाण गया सी के जिसने फर्याद करनी होवे उह दरबार विच पेया चोड़ा जो निले रंग दा हुंदा सी पा के अरजी सुनाई अजेहे फर्यादी दा फैसला उसे समय ही सुना दता जानदा सी जद निला काड़ा खिदो लड़ा पाके मरवा ने फर्याद किती के उस दी जमेन ते गैरदा कब्जा है अकबर दे पुछन ते एहल कारा ने दस्या की मरवा दा कैना चूट है नवाब लहौर आपों जाके तैकिकात कराई सान ते दावा चूट करा दता सी एहे इंजे समा जाया कारहा है गुरु नानक देव जी दी गद्धी ते गुरु अमरदास जी हन जो बड़े मुत्त की परहेजगार सुला कुल खुदा प्रस्थ बनी नो इंसान दे दोस्थ ते मददगार हन गुरु दा लंगर खाना हर लई हर वेले खुला है अकबर ने फरियाद ना मंजूर की ती ते उस दा रुख देख के एहल कारां तके मार के जुतियां मार के दरबार विच्चों बाहर कड़ेया इहे दो में जित्थे वी जान दे लोग की फिट कारां पौंदे आपने रिष्टेदारां दे कार गे उना वी मू ना लगाया कुडमा ने वी कारना वाड़ेया मसा वोटी ते पती जियाने टिकाना दता परोहो किसे नू मूद खौन जोगा ना रहा गुरू रामदास जी ने इस इतिहासक कटना दा गौडी की वार दी बारवी पौडी दे पहले स्लोक विच पूरा चित्तर खिचिया है वड़ी जिम्मेवारी निबाही अकबर फरवरी पंद्रा सो च्याथ इस वी नू अपने सुतिले प्रा मिर्जा हाकम दा पंजाब ते हमला करन दी सूपा लहौर आया अकबर दा लहौर पुझना सुन के मिर्जा हाकम काबल मुड़ गया अकबर ने पिछा ना किता पर लहौर एक साल टिक्या रहा सनातनी लोका ने मौका गनमीत जान के इक महजर नामा त्यार कीता के गुरु अमर्दास ने नवा पांथ चला दता है वर्न आश्रम वाला तरम चाड़ दता है वाही गुरु से मर्देहन अते राम राम नहीं राट दे गायतरी दा पाठ त्रै का संदिया नहीं उचार दे ब्रामन नू मांदे ही नहीं पित्र पूजा नू फजूल के इंदेहन वेद पाठ ताज दिता है मैमा परकाश वार्तिक दे शब्दा विच शकायता दा तुरा एही सी के चार बर्नों को इकठा परशाद खवावते हैं राम नाम छोड़ कर वाही गुरु का मंतर किया है अपना आप जपावते हैं और रसम रवाज नहीं करते अकबर ने सुनेहा कर लिया कि इस परकारदियां अर्जियां पाईयां गया हन पला जानो ता उत्तर देवो नहीं ता किसे नू पेजो साहिब गुरु अमर्दास जी ने उसे समय एह निरना लेया कि पाई जेठा जीनू लहोर पेजिया जाए जो उठाए गए शंक्याद उत्तर देन उस समय वी गुरु अमर्दास जी ने एहे ही कहा कि सब तों योग पाई जेठा जी ही हन इना विच अजर जरंदी शक्ती है शेहन शील हन, चतर स्याने हन, कहन सुनन दी जाच है ते सब बिद लाइक हन अपने पास बुला के रहमता दतिया ते किहा किसे किसंदा पै नहीं करना जो वी उत्तर पुछन निसांग हो के देना पाई जेठा जी ने टिकाना चूना मंडी ही किता, सुनेहा राज दरबार पे इदता, हर कारा आदर नाल लैन आया सनातनिया ते ब्राम्णा ने इलजाम दोहराए कि एना गाईतरी गंगा, त्रैकाल संदिया, संस्कृत वेद पाठ, शाश्तरी वीता, रस्मा ते मूर्ती पुजा चाड़ दती है पाई जेठा जी ने पहली चोट एह कीती कि गाईतरी मंतर तां ओह एथे पाड़ ही नहीं सकती क्योंकि वेद गती मंग कादी है कि किसे मलेश सामने नहीं पड़ना ब्राम्णा नू बड़ी चेंप आई एहे कह के आप जी ने एक उंकार दीतों नी ऐसी चुकी के सारे पास से सकता हो गया कितनी देर चुप चागई आप जी ने चुप तोड़ के कहा कि असा एक नू अंकार नाड़ों पहला पाया है एना उस दे टोटे कारदते सन गुरु नानक दा मत एक अल्ला वाहिद ला श्रीक दा पुजारी है फिर एक हिंद से वाड़ा इसलेई पाया है कि ओहो है हर थां है गाईतरी नू केवल दविज, ब्रामन, खत्री अते वैश ही जापसाक देहन पर गुरु नानक देव जी ने वाहिगरु दता है जो सर्ब सांजा है फिर गाईतरी केवल सूरज दी पूजा दा लखायक है गाईतरी दे मंतर दा आर्थ है परणाम उस देवते नू जो सब नू जिवाल दा है दुखा तो छुडाउं दा है परकाश रूप है बेंती कार्न योग है पाप नाशक है जो साधिया बुदिया नू प्रेर्दा है उस दा असीते आंतार देहा गुरु नानक जी ने सोधर दी सोजी दती है जिते कई सूरज चांद सिर्चुका आ रही है अपनी बोली लोकी छेती समझ लें दे हैं इसले ही सब सचयाईया दा परचार लोकां दी सरल बोली विच किता है तीरत किसे जल जांब नासपती करके पवित्तर नहीं महापुर्खा दे तप करके पवित्तर होए हन अते जित्थे भी महापुर्ख होंदे हन उहो ही तीरत अस्थान है तीरता दी हालत इहे बनादती गई है कि उत्थे हरके संत लोकानू दुरे दुरे कीती जान दी है जात पात एक श्रैनी दा जूला दूजे ते पका करन ली कडी गई सी गुरु पाद्षा जात पात जनम तो नहीं मान दे, करम तो मान दे हन जनम तो जात मनन नाल दल विच नफरत ओपजदी है गुरुजी दिला विच अल्ला प्रेम अते अल्ला दी रची दुनिया नाल प्रेम सिखाल रहे हन जो रा इत्थे द्रड कराया जा रहा है उस राही इक दुझे ली प्यारता बांदा ही है सगों जीवन वी खेडे वाड़ा हो जानदा है हर वेले चा बनिया रिंदा है हिंदू त्रै काल संदिया मांदा है साड़े विच मूल वस्तु हर वेले साई दे हजूर विच रहना है हते उस दी हजूरी दा स्वाद मानना है इसे नू नाम किहा है जो हर पासे पसर रहा है मूर्ती पुजासी नहीं कार दे खुदा नू हर्था व्यापक समझ दे हां बुत पत्थर है निरजंद है बुत प्रस्ती असल विच बोधियां दी शै है ओहो व्यापक वाहिग्रु दे उपाशक ना होन कारण अपने बजूर्ग दी मूर्ती बना के उसना प्रेम का दे हां जिना पास जाहरा जहूर हाजरा हजूर अल्ला है उना नू मूर्ती पूजा दी की लोड इस सारे वारतलाप दा सारंश देंदे मेकाल्फ ने लिख्या है कि गुरु जिने कहा कि दया तुल केडा तीरत अस्थान है किसे नाल वैर ना रखन नालों केडा होर वड़ा वर्त है हर इक प्राणी विच अल्लादा नूर देखना ते किसे दी आत्मा ना दुखान नालों केडी वड़ी पूजा है गुरु साबनू मान देंदे हन पर आपू निर्मान हन पर इहे ब्रामन साबनू तुछ ते हीना समझ देहन ते अपने आपनू परमेश्वर सवार्थी ते लोबी माया पिछे नास देहन पर गुरु ता दुझे डांगलेईवी नहीं बचान दे सिखी दा तुरा है पक्खंड तज वाहिगरू दा नाम जपना निमरता रखनी ते हों मेंनू काबू करना दासन दासा होए रहो हों में बिख्या मार इहे सुनदे सार सारे शांत होगे किसे मुहों गालना निकले पए लोक सीतल रात करनी ना आवे बात अकबर ने परे दरबार किहा परमेश्वर दरवेश जी दोव नहीं पेद एकको एह सोव इना नाल चर्चा करनी ही नहीं सोब दी वेद पाठता संसारी वीत है एहे वेदा तो उच्चेहन महिमा परकाश वारतिक विच एहे वी लिख्या है इस बानी में सिर्फ नाम है और साहिब की सिफ्ट भरी है तुम लोक साहिब लोक कांदी निंदा करते हो तुम जानते नहीं के जो कुछ पदारत है सो इनके पास है अकबर ने खाहिश जाहर कीती के हो दली मुर्दा गोईंदवाल दर्शना ले आएगा अकबर दली मुर्दे अगले साल पंदरा सो स्तार्ट दे अरंब विच गोईंदवाल आया लंगर बैठ परशाद चकिया दर्शन का त्रिपती होई अते गुरु अमर्दास जीदे चे अनल नहीं इहे याद हक फाल है अल्ला दी याद दा मिठा फाल है कितनी देर बैठ विचारा सुनदा रहा इस लेक निंगम ने लिखिया है कि गुरु जी ने शील अकबर विच एक शर्दा वांस रोता पाया आग्या लैंड तो पहला अकबर ने निमर्ता नाल किया अब मे खांदेया खर्चदेया तोट नहीं कोई चा नहीं बचन कीता चा किछ नहीं हमारे बारां पिंडा दे पटे लिखके गुरु दे चर्ना ते अकबर चड़ा आगया उह पटे सिख इतिहास कहिंदा है कि एक आले विच ही पाई रहे गुरु जी ने कदे नहीं वरते बुटे शा ने एह वी लिख्या है कि अकबर इतना प्रबावत होया कि जादता को हो जिन्दा रहा हर साल गोईंदवाल वे साखी वाले दिन एक लाख वी हजार रुपे पेटा वज्जों पे एदा रहा पाई जेठा जी ने लहौर विखे जिस जिम्मे वारी नाल कारजनू न बाया सी अकबर दा गोईंदवाल ओना उसे दाएक सिटा सी परेम प्यार दिया चाकियां लहौर तों गोईंदवाल वाल चलन वेले पाई जेठा जी दी नजर इक महीन रेश मी कुरते थे पाई पावे गुरु अमर्दास जी मोटे खदर्दा चोड़ा पहंदे सन अते दुझा पास रखदे ही नहीं सन पर संकल्प कर बैठे की ऐसा मेरे गुरु दे तानते चाहिदा है पावनी कारके दर्ता चोड़ा गुरु अमर्दास जी ने उस समय गोईंदवाल बैठे परवान कार लिया असल विच अंतर मिट गया सी फिर बे मौस में आंब दे के सोचिया की वड़ेयां पास खाली हत जाना सोबदा नहीं एहे आंब इक वड़ी सुगात जान खरीद लिया पर राविच समा चोखा लग जान कारण आंब विच्चों टला हो रास चोन लगाता त्यान तर आपूं चूप लिया जद गोइंदवाल पाई जेठा जी आये ता गुरू अमर्दास जी ने आपूं ही कैदता कि तेरिया सारिया पे टावा पुझ गया सन आंब ता बहुत ही रासदायक सी गुरू नू किसे संसारी चीज दी लोड नहीं गुरू ता प्यार दा पुखा ते प्रेमी दे अधीन है शिरी सातगूर नित पाओ अधीन पर एह साबते परगठ हो गया कि गुरू ते सिख विच कोई अंतर नहीं इक वरी पहला वी पाई बुड़े दे प्रेशन दे उत्तर विच गुरू जीने कुरली कार दे सारे पदार था दे कान जो संगता लंगर विच छाकदियां सन उ सो आज जैसी एह पहला पाग पना नंबर पैंट तक ही पढ़ांगे तनवाद जी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते